सब्सक्राइब कीजिए Techno Rohit यूट्यूब चैनल को और साथ में बेल आइकन को भी क्लिक कर दीजिएगा लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा Samsung Galaxy A14 5G और Samsung Galaxy A23 5G के बारे में, जो कि 18 जनवरी को इंडिया में सैमसंग यहाँ पर लॉन्च करने वाला है। तो सैमसंग कुछ दिन पहले ही अपने ऑफिशियल वेबसाइट में ये अनाउंस कर दिया था कि 18 जनवरी को सैमसंग ए सीरीज़ के कुछ स्मार्टफोन्स को लॉन्च करेगा। हम लोग उम्मीद लगा रहे थे कि शायद हमें ए फिफ्टी फोर या फिर ए थर्टी फोर देखने को मिलेगा, लेकिन ऐसा नहीं होने वाला है। 18 जनवरी को सैमसंग लॉन्च करेगा इंडिया के अंदर सैमसंग का A14 5G और सैमसंग का A23 5G, जो कि लगभग छः सात छः सात मंथ पहले बाकी कंट्रीज़ में ऑलरेडी लॉन्च कर दिया गया था। यानी कि छः सात मंथ के बाद इंडिया में लॉन्च करेगा सैमसंग अपना A23 5G। इसके बारे में आप लोगों का क्या कहना है, आप लोग मुझे ये बात ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा। तो 18 जनवरी को सैमसंग का A14 5G और A23 5G launch होगा। अगर हम लोग प्राइसिंग की बात करते हैं तो जो सैमसंग का A14 5G होगा, इसका जो बेस वेरिएंट होगा वो लगभग 15 या फिर सोलह हज़ार रुपये से स्टार्टिंग होगा, और जो हायर वेरिएंट होगा सैमसंग के A14 5G का वो लगभग अठारह हज़ार या फिर उन्नीस हज़ार तक जाने वाला है, और लगभग उन्नीस हज़ार या फिर बीस हज़ार से स्टार्टिंग होगा सैमसंग के A23 5G का, और उसका जो हायर वेरिएंट होगा वो लगभग आप लोगों को बाईस हज़ार रुपये में देखने को मिलेगा। तो और एक बात मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि 2023 में आप लोगों को सैमसंग का A24 देखने को नहीं मिलेगा, और 2024 में सैमसंग का जो A20 series जिसे आप लोग बोलते हैं, तो सैमसंग अपना A20, A20 series को भी यहाँ पर कैंसिल करने वाला है। यानी कि आप लोगों को अब सैमसंग के A20 series के अंदर कोई स्मार्टफोन देखने को नहीं मिलेगा। तो A23 5G Samsung के A20 series का लास्ट स्मार्टफोन इसे आप लोग बोल सकते हैं। कोई भी A24 के नाम से कोई भी स्मार्टफोन यहाँ पर सैमसंग लॉन्च नहीं करेगा, तो ये बात आप लोग ध्यान रखिएगा। बात करते हैं स्पेस की, तो आप लोगों को पता है कि A14 5G में क्या मिलता है नहीं मिलता है। और रही बात सैमसंग के A23 5G की, इसका स्पेस क्या होगा, तो जो अभी A23 4G Indian market में अवेलेबल है सभी कुछ आपको सेम ही देखने को मिलेगा। बस वहाँ पर जो प्रोसेसर है सैमसंग के A23 5G में आप लोगों को मिलेगा क्वालकॉम का स्नैपड्रैगन 695 का प्रोसेसर। तो A23 5G में आप लोगों को स्नैपड्रैगन 695 का SoC देखने को मिलेगा, बाकी सब कुछ सेम रहेगा जो आप लोगों को A23 4G में देखने को मिलता है। और रही बात A14 5G का, तो इसके बारे में मैंने ऑलरेडी दो तीन वीडियोस बनाए हैं, तो आप लोग मेरे चैनल में विजिट करके वो वीडियोस यहाँ पर देख सकते हैं कि हमें A twenty sorry A fourteen five G में क्या क्या स्पेस देखने को मिलने वाला है। ओवरऑल A14 काफ़ी अच्छा स्मार्टफोन है, लेकिन पूरा डिपेंड करता है प्राइसिंग के ऊपर कि सैमसंग यहाँ पर किस प्राइस सेगमेंट में कौन सा स्मार्टफोन लॉन्च करेगा। अगर प्राइसिंग ज़्यादा रहता है तो फिर आ, कोई सेंस नहीं बनेगा मेरे ख्याल से, क्योंकि आज के टाइम में लोग जो कस्टमर है वो बहुत ज़्यादा चालाक है, उनको पता है कि उनको कौन सा स्मार्टफोन यहाँ पर परचेस करना चाहिए। तो आप लोगों का क्या ओपिनियन है कमेंट सेक्शन में बताइए। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you so much.